लेक्चर है सटरडे सनिवार बारा बच चुके हैं तो आप सब लोग आजाए ये यूटूब पर प्रीमियर चल रहा है तो भारत में बैंकिंग प्रणाली ये हमारा टॉपिक है इंडिया में बैंकिंग सिस्टम तो आज हम एक्चुली में ये टॉपिक जो है काफी बड़ा ह तो आज हम इसका पार्ट वन डिसकस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पार्ट सेकंड लेके आएंगे और फिस जरूरत पड़ी तो पार्ट थर्ड आएगा अधरवाइस पार्ट टू में अगर कंप्लीट हो गया तो पार्ट टू में ही हम कंप्लीट कर लेंगे यह यहां पर हमें यह नहीं देखना है कि कितने parts में वीडियो आ रहा है हमें यहां देखना है कि पूरा syllabus अच्छे से cover होना चाहिए पूरा topic अच्छे से cover होना चाहिए तो स्वागत करता हूँ मैं प्रेम पाल सिंग और आए इस वीडियो को सुरू करते हैं विना कुछ देरी किय आप सभी लोग जुड़ जाए क्लास के साथ और इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर कर दीजिए और इस वीडियो की PDF जो हम पढ़ा रहे हैं इसमें वीडियो में वो PDF अगर आपको चाहिए तो description box में telegram channel की link दी हुई है उसे आप join कर सकते हैं और इसके साथ साथ ज में बात करनी है कि बैंकों की जरूरत क्यों पड़ी बैंक की जरूरत क्यों पड़ी एक्चुली में क्या होता है कि माल लीजिए आपके पास बहुत सारा पैसा है समझिएगा बात को आपके पास बहुत सारा पैसा है तो क्या हो सकता है उस पैसे का यही हो सकता है कि आपके खर्चे बढ़ जाएंगी अगर आपकी जेब में पैसे बहुत ज़ादा है तो मार्केट में जाके आप और खरीदारी ज़ादा करोगे तो जो goods और services है सामान है उसकी demand बढ़ने लगेगी और demand बढ़ेगी तो महंगाई automatic बढ़ेगी यह हम law of demand में आगी समझेंगे ठीक है तो पहला तो यह हो गए अगर आपके पास बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है तो क्या हो सकता है पहला result कि आपके खर्चे बढ़ जाएंगे और खर्चे अगर बढ़ेंगे तो वो inflation की तरफ indication देंगे और इस सारा करेंगे और inflation बढ़ाएंगे वो महंगाई बढ़ाएंगे दूसरा क्या हो सकता है अगर आप खर्च नहीं कर पा रहे हैं पैसा जो आपके पास बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है तो क्या होगा यह बढ़ेगा तो है नहीं ऐसा तो नहीं है कि आज मैंन सारा पैसा पड़ा हुआ है तो हमेशा डर रहेगा आपको कहीं चोरी न हो जाए तो यह तीन प्रॉब्लम होगी अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है ठीक है तो यहां पर एक ऐसी संस्था की जरूरत पड़ती है ऐसे इंस्टिशन की जरूरत पड़ती है जो आपकी यह solve कर पाए तब का जो concept आता है bank का तब जरूरत हमें मैसूस होती है bank की bank क्या करता है bank जो है उन लोगों से पैसा लेता है जिन लोगों के पास बहुत सारा पैसा पढ़ा हुआ है और बदले में bank को ने क्या देता है ब्याज देता है तो उनका भी फाइदा हो गया चोरी होने से बच गया पैसा और पैसा बढ़के भी मिल रहा है भई खाली पैसा पढ़ा हुआ था तो बढ़तों नहीं रहा था लेकिन bank ने ले लिया उससे पैसा तो bank उसको ब्याज भी दे रही है और पैसा तो बापस करेगी ही तो उसको बढ़के पैसा मिल रहा है उसको भी फाइदा हो गया दूसरा बैंक जिस व्यक्ति को कर्ज देगी उससे ब्याज लेगी तो इसमें बैंक का भी मुनाफ़ा है और जिसके पास पैसा नहीं था कोई मालो बिजनिस करना चाहता है या पैसे की कमी है बहुत जादा आइडिया उसके पास है कि बिजनिस बहुत अच्छा कर जाएगा वो लेकिन पैसे की कमे की वजए से उसका वो विजनिस स्टार्ट नहीं कर पा रहा है और नॉर्मल लोग तो पैसा उधार देंगे नहीं क्योंकि उनको डर रहेगा कि मेरा पैसा आप बापस करेगा यह के नहीं करेगा लेकिन बैंक जो है उनको पैसा देगी और बदले में ब्याज लेगी और पैसा भी बसू लेगी तो यहां पर बैंक का भी फायदा हो गया तो यह तीनों प्रॉब्लम सॉल्ब हो गई ना बैंक से बही जब बैंक नहीं थी तो आपका प गत्रा तो इन 3 चीज हो की समस्या का समाधान हो गया बैंक आने से जिसके पास ज़्याएदा पैसा हे बैंक उससे ले लेगी और जिसके पास कम पैसा हे बैंक उसको देदेगी तो दोनों का काम चल गया है यहां पर ठीक है अब बात आती है यह हम डिसकस कर चुके है जिससे बैंक पैसा लेगी उसको ब्याज देगी बैंक और जिसको bank पैसा देगी उससे ब्याज लेगी क्योंकि उसका काम चलाया है bank ने ठीक है तो यहाँ पे हम बात करते हैं bank में और जो depositor है जो पैसा जमा करने वाला व्यक्ति है वो और borrower जो कर्ज लेने वाला व्यक्ति इन तीरों में सबसे अहम भूमिका किसकी है important person कौन है इनमें तो सबसे important है depositor अगर depositor bank में पैसा जमा करने आएगा ही नहीं तो bank के पास पैसा कहां से आएगा और bank के पास पैसा नहीं आएगा तो bank कर्ज कैसे बांटेगी लोगों को तो सबसे important जो role है जो perform किया जा रहा है वो है depositor के द्वारा तो ध्यान रखना bank में depositor में और borrower में सबसे important कौन है depositor है यह आया हुआ प्रशन है प्रशन पूछा जाता है और अब बात आती है कि लोगों की समस्या तो solve कर दी अब कहीं यही bank लोगों के साथ दोकेबाजी कर दी है तो महारайश्ट वाला किस चुनाता ना आपने कही लोगों के पैसे जमाते हो महाराश्ट वाली bank में जो है लफड़ा होगया तो सारे के सारे सभी लोगों के पैसे मारे गए तो ऐसा लफड़ा बारवार नहों तो उसको control करने के लिए इन बैंकों के ऊपर भी एक ऐसी organization होनी चाहिए जो इनकी इनकी इनको जो है बांध कर रख सके इनकी जो नाक में नकेल पहना सके और इनको तुरंत तुरंत इनको हमेशा time to time remind दिलाती रहा करें कि लोगों का पैसा मारने की जरूरत नहीं है हम बैटे इन सब बैंकों के ऊपर भी एक बैंक होगा उसे हम कहेंगे central bank और इंडिया का central bank कौन सा है RBI RBI क्या करता है इन बैंकों के ऊपर निगरानी करता है कि यह बैंक आम लोगों का पैसा मार के न चले जाए ठीक है तो यह हो गया RBI के बारे में जो की supreme institution है इंडिया में सभी बैंकों के ऊपर नजर रखने के लिए और इंडिया का central bank है तो आप से पूछा जाता है भारत का central bank कौन है तो RBI है Reserve Bank of India बारती Reserve Bank जो क्या करता है लोगों के interest को protect करता है कि कहीं यह जो commercial bank है वो लोगों का पैसा न मार पाए ठीक है अब बैंक में आपने देखा होगा normally generally आपको पता ही होगा current account होता है saving account होता है fixed deposit होता है current account में ब्याज नहीं मिलता है लोगों को saving account में ब्य deposits में भी ज़ज मिलता है общем current account में जो पैसा जमा होता है और सेविंग अकांट में जो पैसा जमा होता है उसे हम demand deposit कहते हैं यह term आपको याद रखनी है question पूछा जाता है कि Demand deposit के अंतरगत कौन स से account आता है तो आपको बताना है current account saving account को मिलकर ही demand deposit कहते है With deposit को पैसा आगर जमा किया जाता है तो वो व्यक्ति कभी भी आकर अपना पैसा मांग सकता है और बैंक को पैसा देना ही पड़ेगा मतलब कभी भी वो डिमांड कर सकता है अपने पैसे की इसलिए इसे डिमांड डेपोजिट कहते हैं fix deposit में क्या होता है fix deposit में जो पैसा जमा होता है उसे हम time deposit कहते हैं आपने fix deposit FD का नाम सुना है तो 6 साल के लिए होती है fix time के लिए होती है ठीक है तो 6 साल से पहले कोई भी customer पैसा मांगने नहीं आ सकता bank के पास अगर पैसा मांगने आएगा 6 साल से पहले तो उसे जो है charge देना पड़ेगा पैसा देना पड़ेगा एक्स्ट्रा मतलब उसका पैसा कट जाएगा पूरा पैसा उसको नहीं मिलेगा चार्ज कट जाएगा तो ये एक fix time के बाद depositor जो deposit किया है पैसा वो पैसा bid draw करने के लिए आता है एक fix time के बाद इसलिए time deposit कहते है ft में जो पैसा deposit होता है उसे time deposit कहते है ठीक है अब देखिए liability और asset में अंतर क्या होता है दो terminology है liabilities और asset liability वो चीज होती है जो हमें किसी की बापस करनी है ग्यान से समझेगा liability वो terminology है वो चीज है जो हमें किसी की बापस करनी है समझ गए अब liability दो प्रकार की होती है demand liability और time liability अब बात कर लेते हैं asset की हमने बात की asset वो चीज है जो हमारी खुद की है अब आप मुझे बताइए bank के लिए asset क्या होगी और bank के लिए liability क्या होगी ये terminology दियान रखना है आपको तो दियान रखिए bank में customer पैसा जमा करता है तो bank में जो पैसा जमा हो रहा है depositor के दोरा वो bank की liability है वो पैसा bank को बापस करना है उसका खुद का पैसा नहीं है वो तो bank के लिए liability क्या हो गई customer के deposit ठीक है और assets क्या हो गई bank के लिए bank ने जो loan बाट रखा है market में लोगों को वो पैसा बापस आएगा bank के पास तो bank के लिए वो हो गई assets उसकी ठीक है तो अब बात आती है demand पे आ जाते है demand liability और time liability liability दो प्रकार की होती है demand liability और time liability current account और saving account में जो पैसा जमा होता है वो बापस करना पड़ेगा bank को लोगों को तो ये हो गई demand liability क्योंकि कभी भी demand आ सकती है customer की तरब से fixed deposit में जो पैसा जमा होता है वो एक fixed time के बाद बापस करती है bank तो इसे हम time liability कहेंगे और demand liability और time liability दोनों को total कर दिया जाए तो total demand and time liability निकल कर आता है ध्यान से समझिएगा इस चीज को ठीक है अब बात आती है सरकार द्वारा महंगाई को control करने के लिए CRR SLR रेपोरेट का उप्योग किया जाता है ये हम monetary policy अगला हमारा जो lecture होगा अगला part में हम discuss करेंगे monetary policy of RBI RBI की monetary policy की बारा है बड़ा detail में lecture होगा interest आएगा आपको काफी मज़ा आएगा नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी तो CRR SLR रेपोरेट हम इस में detail में पढ़ेंगे उस lecture में अभी आपको ध्यान देना है कि सरकार द्वारा जो inflation को control करने के लिए CRR SLR रेपोरेट का उपयोग किया जाता है जैसे कि इन सभी की गड़ना करने के लिए CRR SLR और रेपोरेट निकालने के लिए NDTL का इस्तिमाल किया जाता है net demand and time liability ध्यान रखिएगा हमने पिछली स्लाइड में हमने देखा total demand and time liability क्या होता है total demand and time liability क्या होता है demand liability plus time liability अगर दोनों को total कर दिया जाए तो total demand and time liability निकल कर आता है CRR SLR और रेपोरेट की गड़ना करने के लिए हम NDTL का इस्तिमाल करते है और NDTL total demand and time liability में से ही निकलता है NDTL का full form होता है net demand and time liability देखिए NDTL समझते हैं हर bank में ग्राहक personal रूप से या किसी संस्था के दौरा पैसा जमा करते हैं पता है आपको ये बात bank उनको या पैसे ब्याज के साथ बापस देती है ये भी पता है हम डिसकस कर चुके है ये सभी जमारासी को liability कहा जाता है क्यों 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 बैंक बापस करेगी इस पैसे को bank का खुद का पैसा तो है नहीं bank की कुल liability को NDTL कहा जाता है bank की जो total liability है उसको NDTL कहा जाता है अब यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा ट्रिकी है टोटल डिमांड और टाइम लियाबिलिटी में से नेट डिमांड और टाइम लियाबिलिटी कैसे निकलता है वो हम दिस्कस करेंगे अभी तो बेंक की टोटल लियाबिलिटी है उसको NDTL कहा जाता है जिसके आदार पर CARR और SLR की गढ़ना कीजाती है और अच्छे से समझने के लिए हमें डिमांड लियाबिलिटी और टाइम लियाबिलिटी को डिटाल में समझना पड़ेगा Demand Liability क्या होती है Bank में जो भी Deposit होते है Demand Liability क्या होती है Bank में जो भी Deposit होते है जिसे ग्राहक के द्वारा On Demand बापस मांगा जा सकता है On Demand in the sense ग्राहक कभी भी Counter पे आकर खड़ा हो सकता है और अपना पैसा मांग सकता है इसे On Demand कहेंगे तो Bank में जो भी पैसा Deposit होता है जिसे ग्राहक के द्वारा On Demand बापस मांगा जा सकता है उसे Demand Liability कहते है इसके उधारन क्या है Saving Account, Saving Deposit Saving Account में जो पैसा जमा हो रहा है वो Demand Liability है Current Account में जो पैसा जमा हो रहा है वो Demand Liability है Demand Draft के तुरू जो पैसा जमा हो रहा है वो Demand Liability है Later of Credit और Bank Guarantee वो भी Demand Liability है Demand Liability कुछ इस तरह के Deposit होते हैं जिसमें से जब चाहे पैसा निकाला जा सकता है Customer के द्वारा Time Liability क्या होती है या कुछ इस तरह के Investment होते हैं जैसे एक समय के बाद ही आप इस पैसे को निकाल सकते हैं Time Liability के उधारन क्या है Fixed Deposit में जो पैसा जमा करेंगे एक समय के बाद ही निकाल सकते हैं Cash Certificate होते हैं Gold Deposit होते हैं Cumulative and Recurring Deposit होते हैं इनमें जो पैसा जमा होता है ये Fixed Deposit की तरह ही होते हैं इनमें जो पैसा जमा होता है उसे customer कभी भी आके जब उसका मन करे तब नहीं निकाल सकता है एक समय एक निश्यत समय के बाद ही निकाल सकता है तो यह on demand नहीं होते हैं यह fix time के बाद ही निकाल सकता है customer तो इसे हम time liability कहेंगे यह सभी time liability के उधारण है इसमें से पैसे निकालने कहते हैं ODTL bank में deposits के interest bank में depositor जो पैसा जमा करता है उस पे जो ब्याज देता है bank वो interest, bill, unpaid dividend जैसे deposits को other demand and tabularities में count किया जाता है bank अपने पास की deposits को ध्यान रखिएगा bank के पास बहुत सारा पैसा आता है customer जमा करते हैं bank में लेकिन bank क्या करता है bank में जो पैसा आया है उसमें से कुछ पैसे को bank किसी दूसरी bank में deposit कर देते हैं भई एक्ट्रा पैसा होता है तो bank क्या करते हैं SBI के पास ज़्यादा पैसा आ गया तो SBI PNV से क्या कहेगी PNV भई आप ऐसा करो हमारे पास थोड़ा एक्ट्रा पैसा आ गया है हमारे पास रखा हुआ है आप इसको इस्तिमाल कर लो हमें थोड़ी से इंट्रेस्टी मिल जाएगा आपसे तो bank अपने पास में जो deposits होते हैं उसमें से कुछ पैसा वो अन्न बैंकों में भी deposit करते हैं इस तरह के deposits को NDTL में count नहीं किया जाता है ध्यान रखिएगा तो NDTL का formula क्या होता है demand liability हम discuss कर चुके है plus time liability बो भी हम discuss कर चुके है plus other demand and time liability बो भी हम discuss कर चुके है minus करेंगे जो bank ने दूसरे bank में पैसा जमा करके रखा है deposit in other bank माली जीए SBI की हम NDTL निकाल रहे है तो SBI का demand liability total रखेंगे plus time liability जोड़ेंगे plus other demand and time liability जोड़ेंगे SBI की और SBI ने जो PNV में पैसा जमा करके रखा है उसको घटा देंगे तो हमारा क्या निकल के आएगा net demand and time liability formula याद रखना है formula पर भी question पूछा जाता है एक उदारन के तोर पर हम समझते है अगर कोई bank है XYZ bank उसके पास demand liability है 1000 रुपे और time liability है 2000 रुपे अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि demand liability और time liability का concept आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर नहीं आया है तो वीडियो को द्वारा से देखना है तो यहाँ पर हम मैं सिर्फ आप नाम लूँगा demand liability और time liability डिटेल में नहीं समझाँगा इसको क्योंकि मैं फीचे समझा चुका हूँ ठीक है अगर किसी XYZ bank के पास demand liability 1000 रुपे है time liability 2000 रुपे है और other demand and time liability 100 रुपे है तो उस bank का 200 रुपे दूसरी bank में deposit है ठीक है तो ऐसे इस bank का NDTL कुछ इस तरह से होगा NDTL बराबर formula हमें पता है demand liability plus time liability plus other demand and time liability minus deposits in other bank तो demand liability 1000 रुपे time liability plus 2000 रुपे और other demand and time liability plus 100 रुपे और माइनस जो इस बैंक का पैसा दूसरी में जमा है वो है 200 रुपे तो ये टोटल आ जाएगा 2900 रुपे NDTL आ जाएगा और इस 2900 रुपे पर वो CRR SLR ये जो है कैलकुलेट करेगी ठीक है Risorb Bank of India के बारे में पढ़ लेते हैं जो कि इंडिया की Central Bank है तो RBI जो है इंडिया की Central Bank है और ये एक Statutory Border है जिसे संसद में Bill पास करके बनाया गया था ठीक है ये responsible होती है किसके currency print करने के note चापने के लिए इसकी ये जिम्मेदारी है किसकी RBI की जिम्मेदारी है note चापने की ठीक है और बारत की अर्थविवस्ता में Indian economy में कितना पैसा आ रहा है कितना जा रहा है और कितना देना है market में पैसा बढ़ाना है या market से पैसा खीचना है तो supply of money को manage करती है RBI और currency को भी print करती है RBI बागी detail में आगे हम function पढ़ेंगे इसके और detail में क्या-क्या काम करती है RBI का राष्टिय करण कर दिया गया था एक जनवरी 1949 को इस पर प्रशन पूछा जाता है पूछा हुआ प्रशन आपको याद रखना है तो Reserve Bank of India जो है इंडिया की Central Bank है और ये एक regulatory body है और ये किसकी अंदर में काम करती है Ministry of Finance Government of India बारस सरकार के बित्र मंत्राले के अंदर ये जो है काम करती है आपके लिए प्रशन यहाँ पर ये है कि आपको बताना है बारस सरकार में प्रजेंट में Finance Minister कौन है बित्र मंत्री कौन है कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा अधरवाइस हमें टेलीग्राम चैनल पर भी जवाब दे सकते हैं इट इस रिस्पॉंसिबल फोर दा इसू एंड सप्लाई ऑफ इंडियन रुपी एंड रेगुलेशन ऑप दे इंडियन बैंकिंग सिस्टम और ये इसकी जिम फिल्मेंट होता है लेंदीन होता है उसको भी मैनेज करती है बारत की रिजर्व वेंक ये सारी चीजह आपको याद रखनी है हर लाइन पर कुश्चन बनता है मैं बार-बार कहरा हूं आपसे ठीक है और प्रमोट करती है भारत की एकोनोमिक डेवलमेंट को इंडिया की एक काम काम होता है सी असे पहले मतलब मौनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करने का काम भी RVI करती थी मतलब मौनेटरी पॉलिसी कमेटी का काम क्या होता है मौनेटरी पॉलिसी बनाने के लिए मौनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई थी लेकिन मौनेटरी पॉलिसी कमेटी 2016 में बनाई गई थी उससे पहले monetary policy को लागू करने का काम भी RBI के द्वारा direct किया जाता था ठीक है अब ये इसका जो operation है इसने काम करना सुरू कब किया एक April 1935 को पूछा गया प्रशन है आपको याद रखना है Reserve Bank of India Act 1934 के बिहाब पर इसको बनाया गया था और इसने काम करना सुरू किया एक April 1935 को ठीक है इसमें जो original share capital was dividend into share of 100 each fully paid 100-100 रुपे के share थे इसके सुरू आत में और following India's independence on 15 अगर 947 the RBI was nationalized on 1st January 1940 RBI का nationalization हो गया था एक January 1940 को पिछली slide में हम डिसकस कर चुके है ठीक है it is a member bank of the ACN Clearing Union ACN Clearing Union की ये member bank है आपको याद रखने है प्रशन पूछा जाता है ठीक है the overall direction of the RBI lies with the 21 member central board of director इसमें जो है 21 member होते है central board of directors होते हैं जो किस-किस से मिलकर बनोते हैं एक होता है इसका मुख्य governor होता है RBI का आपके लिए प्रशन है आपको जवाब देना RBI का current में governor कौन है ठीक है four deputy governor होते है गवर्नर की मदद करने के लिए चार deputy governor होते है और दो finance ministry के representative होते है दो finance ministry जो बित्त मंत्राल है बारस सरकार का उसका representative होते है और ये usually economic affairs secretary होते है और financial services secretary होते है ठीक है और 10 government nominated directors होते हैं और इसके अलाबा government के द्वारा nominate किये गए 10 director भी होते हैं जो यहां काम करते हैं और four director who represent local board for Mumbai, Kolkata, Chennai and Delhi इन चारों जगे branches हैं RBI की में तो इनके जो director हैं वो भी इन 10 director में सामिल होते हैं ठीक है each of these local boards consist of five members और ये हर local board Mumbai, Kolkata, Chennai और दिल्ली का who represent regional interest and in the interest of cooperative and indigenous bank ग्या रखना है आपको RBI का structure हम समझते हैं RBI की सरचना हम समझते हैं RBI का head होता है वो governor होते हैं अब मैं बता देता हूँ आपको अभी सक्तिकांत दास RBI के governor है ठीक है ये ये पहले ऐसे governor है जिनकी education economics और finance में नहीं है ये MA history है ध्यान रखना है आपको MA history है और RBI को समाल रहे हैं ठीक है आजीब लगता होगा पर ये आपको जो है information से मतलब है क्योंकि question attempt करना है आपको तो ये पहले ऐसे governor है अभी तक के इतियास में after independence जिनकी qualification finance और economics से संबंदित नहीं है ये MA history है there are currently four deputy governor हमने discuss किया कि governor की मदद करने के लिए चार deputy governors होते हैं वो governor कौन से है deputy governors महिस कुमार जैन एम राजिशुर राव और माइकल पेटरांड और रवी शंकर ये चार deputy governor है deputy governor के नाम भी आपको याद रखने है the RBI has four regional representation RBI के चार regional center है नौर्थ नई दिल्ली में नौर्थ में और चैन्नाई में साउथ में और कौलकाता में इस्ट में और मुंबई में बैस्ट में ये चार center है men the representation are formed by five members appointed by appointed for four years by the central government and with the advice of the central board of director serves as a forum for regional banks and to deal with the delegated task from the central board it has two training college RBI जो है दो training college भी है RBI के जिसमें RBI में जो बंदे select किये जाते हैं उनकी training होती है officers की ये कहां पर हैं कौन से हैं ये reserve bank staff college नाम से है एक चैन्नाई में और एक है college of agricultural banking पूने में ठीक है ये दो college है RBI के जिनमें training दी जाती है और इसके अलावा तीन autonomous institution है जो RBI के द्वारा चलाये जाते हैं एक है national institute of banking management N.I.P.M. और दूसरा है इंद्रा गांदी institute of development research और इसके साथ institute of development and research in banking technology ये RBI के autonomous institution है there are also four journal training center इसके अलावा चार journal training center भी है RBI के मुंबई में चेन्ड़ी में कोलकाता में और नई दिल्ली में अब brief history हम समझते हैं RBI की हमने actually में सारी चीज़ें discuss कर ली है लेकिन कुछ important चीज़ और है sorry जो हम discuss करते हैं आपसे प्रशन पूछा जाता है कि RBI की जो इस्तापना है किस आयोग की सिफारिस पर की गई थी तो सवाल पूछा गया है इसलिए मैंने ये सामिल किया है आपको याद रखना है हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिसों की आधार पर RBI की स्तापना की गई थी पूछा गया प्रशन आपको बिलकुल भूलना नहीं है याद रखना है और it was started as a shareholders bank with a paid up capital of 5 करोड सुरुआत में 5 करोड की capital के साथ इसको सुरू किया गया था और सुरुआत में इसका headquarters कॉलकाता में था लेकिन 1937 में मुंबई में इसको लाया गया headquarters को ठीक है और सुरुआत में RBI private हातों में थी क्योंकि nationalization एक जनवरी 1949 को हुआ है तब सरकार के हातों में आई है लेकिन 1949 से पहले ये private हातों में थी प्राइविट लोग इसको चला रहे थे तो शुरुआत में ये private हातों में थी बाद में इसका nationalization हुआ है उनी 1949 में ये याद रखना है जिस तरह से हम इंडियन पॉलिटी में प्रियंबल पढ़ते है न उस तरह से RBI का भी एक प्रियंबल है प्रस्तावना उसमें क्या लिखा है दो प्रियंबल ऑप दे रिजर बैंक ऑफ इंडिया डिस्क्राइब बेसिक फंसन ऑफ दे रिजर बैंक एज तू रेगुलेट दा इसू अब बैंक नोट बैंक नोट को इसू करने का रेगुलेशन करेगी एंड कीपिंग ओफ रिजर बिद आ व्यू तो सिक्यूरिंग मॉनेटरी इस्टेबलिटी इन इंडिया भारत में मनी सप्लाई को कंट्रॉल करने के लिए मनी का बैलू कम नहीं जादा नहीं चाहिए में जाए उसको सिख्योरिंग करने के लिए यह आरबिंग ऐ काम करती है एंड जेनरली टू औपरेर्ट दा करेंसी baik को मैं में지 gauche करने के लिए U उसको manage करने के लिए भी RBI काम करती है, यह इसका preamble में यह line है लिखी गई है, function of RBI क्या है, currency issue करने का काम करती है, currency print करने का काम करती है, और developmental role भी होते हैं, developmental role करती है जैसे कि policy नई बनाना, जिससे इंडिया की economy में growth आए, development आए, ठीक है वो काम भी करती है, finance ministry के साथ मिलकर, और बारस सरकार के लिए यह banker का काम करती है, बारस सरकार का जितना भी landing होता है, सब की देखवाल यह करती है, और बारस सरकार को पैसा और करज चाहिए होता है, तो भी RBI करज देती है उसको developmental work के लिए, क्योंकि बारस सरकार के पास बहुत सारा काम होता है, developmental काम होता है, infrastructure development क का काम होता है फुल बनाने स्कूल बनाने भूस्पिटल बनाने है एमस बनाने एपसे को पैसे की जरूरत पढ़ती है तो वह सरकार के लिए भैन का काम भी करती है रभी ऐई टिक है और जो कमर्शAP बैंक के हमारे SBI पंजाव नेशनल बैंक बैंक बढ़ोदा इनको जब पैसे की जरूरत फोटी है तो RBI से यह कर्ज लेते हैं आम आदमी को पैसे की जरूरत होती है वो कहां जाते हैं कमर्सियल बैंकों के पास SBI के पास ही जाओगे न हम लोग लेकिन सोच ही अगर SBI के पास पैसे की कमी है उसको भी जरूत पड़ेगी वो कहा जाएगी आर्वीआई के पास जाएगी वो ठीक है रोल ओफ आर्वीआई इन इंफ्लेशन कंट्रोल महेंगाई को कंट्रोल करने के लिए भी आर्वीआई काम करती है पैसे के माद्ध हम से फिस्क मॉनेटरी पॉलिसी के माद्ध हम से हम डेटेल में पढ़ेंगे आगे और मॉनेटरी पॉलिसी बनाने का काम भी करती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी किसके अंडर है आर्वीआई के अंडर है किलियरिंग यूनियन बैंक अब तो काफी मर्ज हो गई है यह सारी बैंक है बैंक को बड़ोदा केनरा बैंक function of RBI यह image form में दिखा गया है वैसे हमने discuss कर लिया है तो देखे बैंकर्स का बैंक होता है currency issue करना, monetary authority, regulator of financial system, managing foreign exchange अच्छा विदेश से जो डॉलर आता है ना foreign exchange reserve में उसको safe रखा जाता है उसको manage भी RBI करता है विदेश से जो डॉलर आता है supply होती है इंडिया के लोग बाहर काम कर रहे हैं तो अपने गरवालों को वो पैसा बचा बचा के भेजते हैं अर महीं ने तो डॉलर महीं तो बेजेंगे, तो डॉलर का lending का जो हिसाब किताब है वो भी देखती है कि इंडिया में डॉलर कितनी supply हो रही है developmental function भी होते है, regulator of payment and settlement, government के लिए banker का काम करता है और detection of fake currency, जो नकली note market में चलते हैं उनका पता भी RBI लगाता है ठीक है, role of RBI, bankers to bank, monetary policy बनाना, currency issue करना, foreign exchange management करना, financial system को supervise करना यह है, objective क्या है, objective है, maintain internal value of currency, बारत की Indian रुपी की जो value ना गिर जाए उसको भी देखवाल करता है, उसको भी manage करता है, ठीक है, preserve the external value of रुपी, बाहर इंडिया की currency की value ना गिर जाए उसको भी देखता है, और price stability, ज्यादा rate बढ़ना जाएं, किसी सामान के कमना हो जाएं, उसको भी देखता है, और promote economic growth, economic growth को promote करता है और financial institution को promote करता है, reserve bank of India, reserve bank of India किसको control करता है, दो तरह की बैंकों को, schedule bankों को, non schedule bankों को non schedule bankों में तो ज्यादा ये जो है, असंगटित छेतर होते हैं, इन पर data एकटा करना बहुत मुश्किल होता है, आगे हम पढ़ेंगे, जब जो statistics के बारे में हम पढ़ेंगे, तब इसको देखेंगे हम schedule bank में दो तरह की bank आती हैं, आपको याद रखना है, commercial bank और cooperative bank, commercial bank में आपकी public sector bank आएंगी, private sector bank आएंगी, विदेशी bank आ जाएंगी, और regional rural bank जो ग्रामीड बैंक हो आ जाएंगी, और cooperative में आ जाएंगी, आपकी state cooperative bank जो राज चलाते हैं, district cooperative bank और other cooperative bank अब public sector bank में SBI और उसकी associate आ जाएंगी, nationalized bank, other bank और other public sector bank, private sector में ICICI, HDFC आ जाएंगी, foreign bank में आपकी ES bank आ जाएंगी, bank of America आ जाएंगी, ठीक है, regional rural bank में जो ग्रामीड बैंक आ जाएंगी, ठीक है, तो यह हमने सुरुआती lecture है हमारा banking system in India के बारे में, अगले part में हम monetary policy के बारे में, बहुर detail में हम discuss करेंगी, काफी सांदर lecture होगा वो भी, ठीक है, तो I hope यह सारी चीज़ें आपको clear हो गई होगी, समझ में आ गई होगी, अगर किसी भी topic में कोई doubt है, तो पहले तो आप video को revise करेंगे, द्वारा से देखी, समझने की कोशिस की दिये, फिर भी समझ में नहीं आता है, तो comment करके हमें बता सकते हैं, और telegram channel में भी हमें बता सकते हैं, हम उस query को आपकी को solve करेंगे, हमारा मकसद है कि question आपके exam में आये, तो आप उसको छोड़ कर ना attempt करके आए, ठीक है, तो इस video क मैं यहीं समाप्त करता हूँ, और इसी उम्मीद के साथ समाप्त करता हूँ कि यह video आपको जो भी पढ़ाये गया है, आपको अच्छे से समझ में आया है, next video में हम इसका next part लेके आएंगे, इसी topic का काफी बड़ा topic है, तो इसलिए हमें बारीगी से समझाना पढ़ रहा है, इसलिए parts जादा होंगे इसके, courses करेंगे, दूसरे part में खतम हो जाए, नहीं होता है तो तीसरा part भी इसका आएगा, ठीक है, तो इस class में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, तो thank you, thank you very much, नमश्कार दोस्तो, welcome to regional IS, regional IS में आपका स्वागत है, हमां आज सनिवार है, और Indian economy हम discuss करते हैं, Saturday के दिन, time 12 बच चुके हैं, तो आप सभी लोग जुड़ जाए ये class के साथ, आज हमारा जो banking system in India, ये topic है, इंडियन economy का जो topic हम discuss कर रहे हैं, वो है banking system in India, तो इसका जो first part है, उसमें हमने RBI और उससे पहले basic चीज़ने discuss करनी थी, complete हो च second lecture, Indian economy का और Indian banking system का first part, तो वो आप playlist में जाके देख सकते हैं, आज हम Indian banking system का part 2 discuss करेंगे, जिसमें हमारा major focus रहेगा, regional rural banks पर, तो किस तरह से प्रश्न बनते हैं, वो सारी चीज़ां इसमें cover की जाएगी, सारी information RRB से related यहाँ पर कबर की जाएगी, ठीके, तो चलिए सुरू क परते हैं, देखे, regional rural banks, RRB, regional rural banks are basically banking organization for local level operations, across the states in India, भारत में जितने भी राज्यों हैं, तो उन राज्यों में जो local level पर जो operations होते हैं, specifically gramid जो इलाके हैं, rural areas हैं, उनके लिए जो operations होते हैं, उनके लिए जो programs चला जाते हैं, तो यह RRB जो bank हैं, वो basically, जो है local level operation के लिए, एक ऐसी organization है, जो rural development के लिए काम करती हैं, ठीक है, they are created with a mandate to provide essential or basic banking and financial services to the rural areas, इनको बनाने का उद्देश, इनको बनाया इसलिए गया था, कि यह जो है basic services, आधारबूत सेवाएं, जो banking सेवाएं हैं, और financial services, बित्य सेवाएं हैं, उनको rural इलाके तक पहुँचा सकें, ठीक है, while regional rural banks are made for rural areas, they can operate in urban areas also, जो regional rural banks हैं, जो छेत्रिय ग्रामिड बैंक हैं, वो ग्रामिड इलाकों के लिए बनाई गई थी, लेकिन ये सहरी इलाकों में भी operate होती हैं, सहरी इलाकों में भी branches हैं, इनकी वहाँ पे भी काम करती हैं, तो इसका जो main purpose है, the main purpose behind setting of the RRB is to mobilize financial resources from the rural areas, and grant lawns to needy and marginal farmers and articians, तो जो RRB को set up करने का main purpose ये था, कि ग्रामिड इलाकों से जो resources हैं, उनको mobilize किया जाएं, और ग्रामिड इलाकों में जो रहने वाले लोग हैं, जिनको जरूरत है पैसे की, उनको पैसा दिया जाए, lawn के तुरू, किसानों को पैसा दिया जाए, ठीक है, और जो छोटे-छोटे ब्यापारी हैं, उनको पैसा दिया जाए, जिससे वो अपना काम कर सकें, they also facilitate the movement of government funds to Manarayga workers, और distribution of pension, और जो regional rural banks हैं, ये Manarayga, महत्मा गांदी National Rural Employment Guarantee Act, MG Narega के तुरू, जो लोग काम करते हैं, उनको पैसा देने का काम भी, distribution का काम भी, यहां से किया जाता है, और जो pension बांटी जाती है, वो भी RRB के तुरू बांटी जाती है, रूरल इलाके में, RRB का इतियास अगर हम देखें अभी तक, तो Regional Rural Banks वर सेट अप ऑन दा वेसिज ओव नरसिम्मा कमेटी रिपोर्ट नाइनटी सेवनटी फाइब, प्रशन पूछा गया, प्रशन है, यह कई बार पूछा जाता है, कि RRB की इस्थापना कौन सी समिती, कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन सिफारिस के आधार पर की गई थी, तो आपको जबाब याद रखना है, कि Regional Rural Banks जो सेट अप की गई थी, वो नरसिम्मा कमेटी रिपोर्ट नाइनटी सेवनटी फाइब की रिकमेंडेशन पर सेट अप की गई थी, और किस लॉग के आधार पर बनाई गई थी, किस अधनियम के आधार पर बनाई गई थी, आरारबी एक्ट नाइनटी सेवनटी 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 फाइब की ये भी याद रखना है, पूछा गया प्रशन है, पहली रीजनल रूरल बैंक, पहली छेत्रिय ग्रामीड बैंक किस साल बनाई गई थी, या पहली रीजनल रूरल बैंक की इस्थापना किस वर्स की गई थी, तो नाइनटी सेवनटी फाइब इसका सही जवाब है, और जो पहली रीजनल रूरल बैंक की गई थी, 1975 में नरसिम्मा कमेटी रिपोर्ट 1975 के आधार पर उसका जो नाम था वो था प्रथमा ग्रामीड बैंक, ओनरसिप की बात कर लेते हैं, इसमें मालिकाना हक जो होता है, कोई भी आर आर बी है, कोई भी छित्री ग्रामीड बैंक है, उसमें मालिक कौन होता है, या एक मालिक होता है या बहुट से मालिक होते हैं अगर बहुट से मालिक होते हैं तो कितने कितने percent के मालिक होते हैं ये share पूछा जाता है आपसे प्रश्ठ जो है exam में तो जो central government है इसमें देखिए जो RRB है the equity of RRB is held by the stakeholders in fixed proportion of 50, 15 and 35 distributed among the following 50, 15, 35 के अनुपात में ये ownership मालिकाना हक बटा होता है तो केंदर सरकार की हिस्सेदारी कोई भी अगर regional rural bank है आपके आसपास भी चल रही है तो ध्यान रखिएगा उसमें केंदर सरकार की जो हिस्सेदारी होगी वो 50% होगी overall और 15% हिस्सेदारी राज सरकार की होगी और sponsor bank जो उसे sponsor कर रही है जैसे कि ये commercial bank होती है SBI कई ग्रामिड बैंकों को sponsorship देती है तो sponsor जो बैंक होगी जो इस ग्रामिड बैंक को sponsor कर रही होगी उसकी हिस्सेदारी 35% होगी तो total RRB का जो मालिकाना हक है वो तीन भागों में distribute है 50% हिस्सेदारी किंद सरकार की होती है और 15% हिस्सेदारी राज सरकार की होती है और 35% हिस्सेदारी sponsor बैंक की होती है तो these ratios are important to remember to be able to face the question related to regional rural bank recruitment ठीक है objectives of regional rural bank उद्देश से क्या है छेत्री ग्रामिड बैंक के तो उद्देश इसका ये है पहला to bridge the credit gap in rural regions in India जो credit gap उभर कर आता है कि सहर में लोगों को loan मिल जाता है गाओं के लोगों को loan नहीं मिलता है तो उस gap को ये भरना चाहती है और ये चाहती है कि regional rural bank के आने से गाओं के लोगों को भी loan मिले credit मिले उधारी मिले दूसरा है to check rural credit outflow to urban areas और ये ये भी चेक करती है कि rural credit outflow गाओं से बाहर पैसा कितना जा रहा है urban area में to reduce regional imbalances in terms of availability of financial facilities rrb जो है regional imbalances मतलब छेत्र भाई छेत्र जो जो difference निकल के आता है कि मालो किसी छेत्र में रहने वाले लोगों जो ग्रामीड लोग हैं उनको ज़्यादा loan दिया जा रहा है लेकिन कोई एक ऐसा छेत्र है जो बंचित रह गया इन चीजों से और इने loan नहीं मिल पा रहा है तो ये जो imbalances आ रहा है छेत्र के इस छेत्र में loan मिल रहा है लोगों को उस छेत्र में नहीं मिल रहा है तो ये जो imbalances है इसको भी खतम करती है ये मतलब ये चाहती है कि ग्रामीड इलाका कोई भी ग्रामीड इलाका हो किसी भी छेतर से बिलॉंग करता हो वहां के रहने वाले सभी ग्रामीड भाई बंदूओं को जो है लौन मिलना चाहिए आरारबी का उद्देश्य है अगला उद्देश्य है to increase rural employment generation ग्रामीड इलाकों में रोजगार के अवसर उत्पन करना ये भी इसका उद्देश्य है ठीक है विसेष्टाएं क्या है RRB की RRBs have knowledge of rural constraints and problems like a cooperative because it operates in familiar rural environment RRB के पास पूरी complete knowledge होती है ग्रामीड इलाकों की क्यों क्योंकि वो ग्रामीड माहौल में काम कर रही है और वहां की जमीनी हकीकत को RRB समझती है ये nationalized bank नहीं समझेंगे ये इस SBI पंजाब national bank लेकिन जो ग्रामीड बैंक है वो वहां के लोगों के behavior को समझती है वहां किस छित्र में क्या समस्या ज़्यादा चल रही है और किसके लिए पैसा देना चाहिए वो सारी चीज़ें जमीनी हकीकत को समझती है RRB और RRB जो है जो financial resources है उनको mobilizing करने में भी काम करती है और ये प्रोफेशनलिज्म की तरह काम करती है RRBs are supposed to work in its prescribed local limits और हर RRB अपनी limited area में ही अच्छे से काम करती है इट प्रोवाइट्स बैंकिंग facilities as well as credit to small and marginal farmers, small entrepreneurs, laborers, artisans in rural areas और ये जो है उधार पैसा देती है कर्ज देती है लॉन बांटती है किसको जो किसान है छोटे छोटे ब्यापारी है उद्धमी है और लेवर है और जो है आपका मजदूर वर्ग है ये सब को क्रामीड इलाकों में RRB लॉन बांटती है RRBs have to fulfill the priority sector lending norms as applicable on other commercial banks हम जानते हैं priority sector lending क्या होता है कि RBI fix कर देती है कि आपको जितना lawn एक साल में बांटते हो लोगों को उसमें से 50% आपको इन sector के लिए ही बांटना पड़ेगा तो agriculture भी priority sector lending में सामिल है तो जिस तरह से commercial bank जैसे कि पंजाब national bank और state bank of India ये priority sector lending की जो norms है rules और regulation है जो RBI के द्वारा बनाए गया है उनको follow करते हैं उसी तरह से RRB भी follow करती है इन priority sector lending norms को और ये भी fix लोगों को fix जो है कर्ज बाटती है जैसा कि RBI चाहती है Reserve Bank of India चाहती है commercial bank से और RRB से priority sector lending RBI mandates that all domestic bank must ensure that 40% of their loans and advances are given to the priority sector RBI ने ये compulsory कर रखा है कि 40% loan जितना आप loan बाटते हैं पूरे साल में उसमें से 40% loan priority sector lending को ही देना पड़ेगा जो जरूरत के sector है priority sector comprises priority sector में क्या क्या चीज आती है जैसे एक भारती अर्थेवाश्ता के कौन कौन से area priority sector में count होते हैं तो ये आपके जो है that require banking assistance but gets neglected by banks due to various regions इसमें देखिए Reserve Bank of India categorizes agriculture, retail trade, education, housing and small business as priority sector RBI ने agriculture को, retail trade को, education को, housing को और small business को priority sector में count कर रखा है तो RBI अगर कहती है कि priority sector को आप 40% loan दो तो मतलब पूरे loan का 40% इन सब लोगों को मिलके ही बाटना पड़ेगा इन सब लोगों को दिया जाएगा जो इस सेक्टर से बिलोंग करते हैं चाहे वो agriculture से हो, retail trade से हो, education loan हो, housing loan हो, small business के लिए loan हो उस 40% के अंदर भी इन सब का अपना अपना ratio बटा हुआ है कि किसको कितना मिलेगा उस 40% के अंदर भी यह हमने overall बात किये कि 40% इन सब के लिए presently the total number of RRBs in India is 57, current में भारत में जो RRB हैं वो 57 RRB काम कर रही है RRBs as a whole are a tools for financial inclusion in rural areas जो RRB हैं जो खेतरी ग्रामीड बैंक हैं वो ग्रामीड अलाकों में financial inclusion का काम करती है financial inclusion क्या होता है कि बैंक की जो basic सुबदाएं हैं वो हर एक लोग तक पहुंच सके वही है financial inclusion जैसे जंदन अकाउंट खोले गए थे तो यह financial inclusion का एक अच्छा होधारण है they act as a financial intermediaries numerous beneficiaries in rural and semi urban areas और इसका फाइदा जो है rural और urban दोनों लोगों को मिलता है area of functioning of regional rural bank कौन कौन से area में RRB काम करते हैं regional rural banks are required to function within a limited area for which they are established जिस छित्र के लिए उनकी स्थापना की गई है उसी छित्र उसी limited छित्र में वो RRB काम करते हैं usually the functional area of each RRB is confined to a few districts of the state in which they are set up normally देखा गया है कि RRB का जो काम करने का जो area है छित्र है वो क्या है उस राज्य के कुछ district के ऊपर एक RRB होती है तो वो RRB उन districts के अंडर अंडर ही काम करती है RRB is decided by central government in consultation with NAWAD and the sponsor bank by way of a notification issued in this regard RRB कब RRB कहां पर बनानी है कहां पर establish करनी है ये decision central government लेगी नावाड से सला मस्वरा करने के बाद नावाड क्या है national bank of agriculture and rural development तो जो ग्रामिन बैंक है उनको उनके उपर rules regulation बनाने का काम नावाड करती है ध्यान रखिएगा और sponsor bank के साथ consultation करती है central government तो RRB जब establish की जाती है RRB की जब इस्थापना की जाती है किसी area में तो केंद्र सरकार जो है नावाड से और जो sponsor bank है जैसे कोई भी हो सकती है sponsor bank SVI, PNV कोई भी उनके साथ सलामस्वरा करने के बाद ही और उनको notification issue करने के बाद ही ये इसकी स्थापना की जाती है और इसके लिए RRB को ये compulsory हो जाता है कि वो अपना head office उसी area में बनाए जिस एरिया में बनाए जिस area के लिए उसको काम करने के लिए दिया गया है जो area उसको काम करने के लिए दिया गया है उसका जो central place है जो केंद्र विंदू है उस area का जहां पर सब लोग आ जा सकते हैं वहीं पर head office बनाए because they are also authorized to open their branches और appoint agency within their specified area और इनकी जो branches है वो भी होती है अलग लग जगे और एक होता है head office role of regional rural banking for rural development ग्रामेड विकास में RRB का क्या योगदान है तो regional rural banks were established with the following responsibilities in mind RRB की स्थापना निमलिखित जिम्मेदारियों को निभाने के लिए की गई है पहला है taking the banking services to the doorstep of rural masses particularly in the hit here to unbanked rural areas सबसे पहला काम RRB का ये है कि जो गाउं में रहने वाली बहुत से भीड़ जो लोग है और जो ऐसे ग्रामी लिलाके जो banking system के बारे में जानते नहीं हो banking system से उनका दूर दूर तक नाता नहीं है वो अपना काम अलग करते हैं तो इन सब area को bank के साथ जोडने का काम भी RRB का है और RRB को जो है जो पैसे की जरूरत किस area में है वो भी identify करना पड़ता है जिससे वो उनको लॉन दे पाए अमतर थर्ड नंबर है अब देखे ऐसे institutional credit ऐसा कर्ज देते हैं बाटते हैं वीकर सेक्षन को जो कमजोर वर्ग है समाज का समाज का जो कमजोर वर्ग है जो mostly private जो money lender होते हैं जो ज़्यादा ब्याज लेते हैं वो पैसा कर्ज बाटते हैं उन पर depend होता है समाज का जो वीकर सेक्षन है कमजोर वर्ग है तो उनको कर्ज मोहिया कराना RBI RRB करती है इससे ग्रामीड विकास होता है चोथा है टू enhance banking and financial financing facilities in backward और unbacked areas और चोथा ये है कि ऐसे एरिया जो backward एरिया है और कुछ ऐसे एरिया जो बैंक से बिलकुल connect ही नहीं है जिनसे बैंक का कोई लेना देना ही नहीं है जुड़े ही न अपना manually काम करते हैं सब कुछ तो इन एरिया को जो है इन एरिया में banking और financing facilities को enhance करना और उनका योगदान बढ़ाना उनका इस्तेमाल बढ़ाना और उनको aware करना जिससे वो लोग banking system से चोड़ सकें पांचवा है mobilize rural savings and channelizing them for supporting productive activities in rural areas चीक है तो गाओं के लाकों में जो productive activities हैं जिनसे उत्पादक छमता बढ़ेगी ऐसी activities के लिए जो है rural saving को mobilize करना और channelize करना चैनलाइज मतलब एक ऐसे channel के setup करना जिससे लोग आसानी से RRB से लॉन ले सकें और वो अपना productive activities जैसे कि फसलोगाना मचली पालन करना ये सारी चीज़ां कर सकें ऐसी activity जो productive हो जिससे फाइदा हो चटवा है to provide finance to the weaker section of society like small farmers, rural artisans and small producers, rural labourers और ये lawn प्रोवाइड करते हैं किसको छोटे छोटे जो किसान है और छोटे छोटे उत्पादक करता है चोट और जो गाओं की लेवर है इसको ये lawn प्रोवाइड करते हैं तो इससे भी गाओं का विकास होता है इनकी जि लेगा तो ये उस lawn के पैसे का इस्तेमाल किसी productive activity के लिए करेंगे और productive activity के लिए इस पैसे का इस्तेमाल होगा तो इनको भविस्य में फाइदा होगा तो इनकी जिब में पैसा आएगा जिब में पैसा आएगा तो इनकी खरीदने की सक्ती बढ़ेगी पर्चेसिंग पावर है बो बड़ेगी तो यह लग-लग सामान खरीदेंगे या सामान खरीदेंगे तो economy अच्छे से चलेगी साथ भा है to create a supplementary channel for the flow the central money market to the rural areas through refinancing आठ भा है to provide finance to cooperative societies, primary credit society, agriculture and marketing society और यह जो है cooperative society को agriculture marketing societies को और primary credit societies को अलग-अलग societies बनी होती हैं उनको भी finance करते हैं पैसा देते हैं जिससे वो अपना काम कर पाए नवा है generating employment opportunities in rural areas and bringing down the cost of providing credit to rural areas नवा है कि यह गाओं के जो ग्रामिल इलाके हैं उसमें जो है रोजगार के अवसर पैदा करती हैं यह और जो लोगबाग गाओं में रहते थे वो private lender पर depend थे करज मागने के लिए उनको यह करज देना सुरू कर देती हैं जिससे क्या होता है करज लेना महंगा नहीं सस्ता हो जाता है उन लोगों के लिए तो कोश्ट को भी reduce करती है दसवा है enhance and improve banking facility to semi urban rural and other untapped market और जो banking facility है semi urban और rural इलाकों में उसको enhance करती है उसको बढ़ावा देती है और यह काम करने के लिए जो rrb में इस टाप काम करता है उसको उस एरिया की local language अच्छे से आनी चाहिए जिससे वो proper communicate कर सके जो ग्रामील इलाकों में रहने वाले person है उनसे problem or challenges of rrb rrb के में क्या problems है इस समय और क्या क्या challenges उसके द्वारा face किये जा रहे है तो पहला है rrbs are facing the problem of inadequate finances rrb के पास finance बहुत कम है मतलब पैसा बहुत कम आ पाता है rrb के लिए so they are dependent on nawad to collect finance for their further operation poor rural people are unable to save anything due to poverty and low per capita income the low level of saving of these customer create obstacles for rrbs to collect sufficient deposits देखे ग्रामील बैंक जो है ग्रामील इलाकों के लिए है और ग्रामील इलाकों में रहने बाले जो लोग है वो इतने गरीब होते हैं कि वो अपना खाना पीना ही अच्छे से चला पाते हैं इसके अलावा वो saving नहीं कर पाते हैं बचा नहीं पाते हैं पैसा क्योंकि अगर पैसा बचाएंगे तो वो rrb की branch में जमा करा पाएंगे न अपने खाते में और rrb की खाते में जमा करा पा है बचत ज़्यादा नहीं है जिससे वो अपने पैसे को आररबी के बेंक खाते में जमा कर सके और आररबी उस पैसे का इस्तमाल दूसरे लोगों को लॉन देने में कर सके तो लॉन भांटने के लिए जो पैसा चाहिए होता है RRB वो पैसा कहां से लेती है नाबाड से लेती है उसी पर निरवर रहती है कि आप हमें पैसा दो फिर हम गाउं के लोगों को लॉन बांटेंगे ठीक है दूसरा है High Overdues and Poor Recovery of Lone is one of the biggest concern affecting the functioning of RRBs दूसरा ये है अब RRB के पास पहले से ही पैसा नहीं आ रहा है डिपोजिट्स नहीं आ रहे हैं कस्टमर के गाउं में रहने वाले लोगों के डिपोजिट्स नहीं आ रहे हैं तो RRB क्या कर रहा है फिर भी नाबाड से कर्ज लेके लोगों को लॉन बांट रहा है बाटता जा रहा है लेकिन लोग उस loan को ही वापस नहीं कर रहे हैं तो recovery rate बहुत कम है इससे क्या है overduce बहुत बढ़ रहे हैं तो ये चिंता का विसे है RRB के लिए इसके पीछे कि recovery नहीं हो पा रहे है ये पैसे की RRB की जो loan के माध्यम से पैसा बाट रहा है वो पैसा RRB के पास बापस नहीं आ रहा है इसके पीछे भी कही कारण है कि इस्ठाप member जो RRB में काम करने वाले लोग हैं वो talented नहोना और जो है marketing facilities अच्छी नहोना और recovery का माध्यम recovery करने का तरीका सही नहीं होना ये किसा कई कारण है तीसरा है there is also a problem of regional imbalances in banking facilities provided by the RRBs they are creating this problem by concentrating their branches in some specific states and districts and lose other perspective group of customers regional imbalances की problem जादा है RRB क्या करती हैं बहुत सारी कि कोई अच्छा जिला है वहाँ पे branch 2-2 डाल देंगी 3-3 डाल देंगी लेकिन वहीं बाजू बाला जिला है उसमें एक भी branch नहीं है तो ये छेतर के आदार पर भेदवाब क्यों हर जगे branches होनी चाहिए और हर customer को equal treat करना चाहिए आपको एक जिला में तीन ब्रांच हैं आपकी वहाँ के customer को lawn मिलता जा रहा दूसरे जिला में ब्रांची नहीं है वहाँ के customer इन सुवधाओं से बेखवर हैं बिल्कुल तो ये reasonable imbalances की problem जादा है चोथा है many RRVs are suffering from the problem of heavy lawns because of low repaying capacity of their customer चोथा ये है कि RRV के पास समस्या कितनी बड़ी आ रही है समस्या क्या है कि वो जो है इतने heavy lawn से ग्रसित हो चुके हैं इतने heavy lawn से पड़ेसान हो चुके हैं क्यों क्योंकि जो customer उनसे lawn ले जाता है वो बापस ही नहीं कर पा रहा है मालो फसल के लिए lawn ले गया ओला ब्रस्टी हो गई ओले पड़े बारिस आ गई मौसम खराब हो गया फसल बरबाद हो गई अब बिचारा कहां से दे वो पैसा तो repaying capacity customer की जो है कम हो गई है ठीक है तो यह जो है problem है RRB के साथ पांच भी है these banks have still not played a significant role in poverty elevation of the country पांच भी problem यह है कि यह जो bank है वो गरीवी दूर करने में देश की मदद नहीं कर रहे है गाउं के अलाकों की जो लोग हैं उनकी गरीवी दूर करने में मदद नहीं कर पा रहे है भई आप gramid लोगों को loan दे रहे हो जिस मकसद से gramid व्यक्ति loan ले जा रहा है वो combo करता है फिर उसको profit होता है तब वो loan बापस कर पाता है अगर loss हो जाता है तो वो विचारा वैसे ही मारा जाता है तो loan बापस नहीं करेगा तो आपका loss है इसलिए आप proper planning के साथ एक proper way में आप loan बाटिए और loan देने से पहले region का पता कीजिए कारण का पता कीजिए किसलिए वो व्यक्ति loan ले जा रहा है और अगर फसल उगाने के लिए loan ले जा रहा है तो फसल उगाने की techniques भी उसे अच्छे से पता होना चाहिए जिससे वो जादा से जादा मुनाफ़ा कमाए क्योंकि जादा से जादा मुनाफ़ा कमाएगा तभी तो आपकी loan बापस कर पाएगा वो ठीक है तो ये जो है poverty elevation तभी उसकी गरीवी दूर होगी अगर वो अच्छे से काम कर पाएगा तो कमा पाएगा पैसा तो although various efforts have been made in this regard but lake of economic infrastructure, poor marketing strategies, poor knowledge of customer low production, low awareness about saving have created many hurdles for RRB poor economic infrastructure जो है economic infrastructure बिलकुल कमजोर होने की बज़े से ये सारी चीज़ें नहीं हो पा रही है जो RRB के लिए बहुत सी hurdle create कर रही है परेसानी पैदा कर रही है चटवा है lake of proper coordination between RRBs and other financial institutions like commercial banks, NAWARD and other cooperative banks has badly affected the performance of these banks चोथा है चटवा है RRB देखे सबसे सलाम असुरा करके काम करती है तो RRB का proper coordination proper बारताल आप नहीं हो पा रही है financial institutions, जो other financial institutions है जैसे कि commercial bank, मालो commercial bank के SBI, PNV जो इन sponsor bank होते है RRB के और NAWARD का, NAWARD से जो इनके उपर rules regulation बनाती है तो उनसे proper coordination proper सलाम असुरा नहोने के बाबजूद नहोने के कारण इसमें जो है इनकी जो RRB की जो performance है वो खराब हो रही है तो ये भी सबसे बड़ी problem है RRB के अंदर ठीक है तो आग गाईस हमने discuss किया RRB के बारे में आपको सारे प्रशन याद रखने हैं कहां से प्रशन बन सकते हैं सारे जो important facts हैं वो भी याद रखने हैं और जो जितनी भी knowledge जो भी information हमने share की आपके साथ वो आपको याद रखनी है इस lecture का ये जो PDF आप देख पा रहे हैं जो slide आप देख पा रहे हैं इसका PDF अगर आप चाहते हैं तो description box में हमारा telegram channel का link दिया हुआ है वहाँ जाके आप join कर लीजिए lecture के तुरंत बाद वो PDF telegram channel में डाल दी जाती है तो वहाँ से आप access कर सकते हैं download कर सकते हैं तो I hope lecture पसंद आया होगा आपको और अगर lecture अच्छा लगता है तो share जरूर कीजिए social media platform पर जिससे और लोग भी इसको देख पाएं और जो है अगर कोई doubt है आपका किसी भी topic में तो आप comment box में comment करके बता सकते हैं अदरवाइस telegram channel में भी बता सकते हैं हमसे connect हो सकते हैं और अगर channel आपने अभी तक subscribe नहीं किया है नई user हैं आप तो आप channel को subscribe कर दीजिए और bell icon को press कर दीजिए जिससे वीडियो upload होते ही या वीडियो live होते ही आपको notification मिल सके जिससे आप class के साथ तुरंत connect हो पाएं आप हमें other social media platform पर भी follow कर सकते हैं इसके लिए आप regional IS के YouTube channel पे जाएंगे तो जो YouTube channel में about section में जाएंगे तो वहाँ पर different different link दी हुई हैं उन पर click करके आप facebook, twitter, linkedin, instagram हर जगे हमसे connect हो सकते हैं और हर जगे आपको specific study material दिया जाएगा आपके exam से related तो इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ thank you, thank you very much हमसे जुड़े रहने के लिए